नमस्कार मैं शादना पांडे नित्य शादना मैं आपका स्वागत करती हूँ दोसों दरिद्धा दरिद्धा ऐसे चीज़ है जैसे कोई भी नहीं चाहता कि वह हमारे घर में आए और जिस प्रकार आपके घर में खुसियां आती हैं सम्रिधी आती है लेकिन आने से पहले एक कुछ छोटा होटा संकेत आपको मिलता है तो उसी प्रकार गरीबी आने से पहले भी आपको कुछ नकुछ संकेत मिलते हैं ऐसा नहीं है कि गरीबी आने वाली होती है और बिना संकेत बिना दस्तक के आपके घर में प्रविश हो जाए जिस प्रकार अच्छी चीजों का संकेत मिलता है उसी प्रकार बुरी चीजों का भी संकेत मिलता है दोस्तों संकेत यानि कि सकुन अब सकुन ये हमारे और आपकी बीज की बात नहीं है रामाड काल की भी एक वर्णन आप जानते होंगे कि जब स्री राम जी लंका पे चढ़ाई करने वाले थे तो माता शीता ने भी कहा कि सकुन हुए सुबनाना यानि कि मुझे सुबनान और बहुत सुब सकुन दिखाई दे रहे हैं तो ये सकुन अप सकुन की बात सिर्फ हमारे तक नहीं है ये हमारे सास्त्रों की बात है और एक पूरा एक विस्तित गरंथ है इस पे सकुन सास्त्र जिसका नाम है तो ये तो गरंथ और सास्त्रों की बात हो गई लेकिन जैसे कुछ सुब चीजे होती हैं तो आपको उसका सुब सकुन मिलता है उसी तरह जब गरीबी आने वाली होती है माली जी आपकी घर में खुब अच्छा अच्छी तरह संपनता है किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है और यदि इस तरह के काम होते चले जाएं जिसके बारे में मैं बताने जा रहे हूँ आप तुरंत वीडियो देखने के बाद इस चीज़ को अपने आप पे अनुभव कीजिएगा इन में से यदि तीन चार चीज़े भी आपके साथ मिलने लगे तो चीज़ों को फोरन समाल लिजे तुरंत सही कर लिजे क्योंकि इस से घर की गरीबी टल जाएगी दरिदता टल जाएगी तो इन सीजों को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है तो चलिए बिना भी लमकिए आपको इन सीजों को बताती हूँ और आप इसे वीडियो देखने के बाद तुरंत चेक कर लिजेगा ध्यान रख लिजेगा हाँ दोस्तों वीडियो अच्छी लग जाती है तो तुरंत लाइक करें और चैनल को सब्सकाइब कर लें और अच्छी लग जाती है आपको लगती है तो आप दूसरों के सेयर कर देजिए क्योंकि ये तो पता ही है कि ग्यान बाटने से बढ़ता है तो आप अपना ग्यान जो चीज़े आप अच्छी लगे वो आप दूसरों के साथ भी सेयर कर सकते है पहली और महतवपून चीज जो कि मैं आपसे बताना चाहती हूँ देखे कहा जाता है कि तुलसी घर में रहती है तो घर में अकाल मृत्यु का खत्रा नहीं रहता है अनेक तरह की बुरी चीजों से हमें तुलसी बचा कर रखती है लेकिन आप तुलसी लगाते हैं और वो सूख जाती है देखिए मौसम में कभी गर्मी के समझ सुख गई कभी सर्दियों में सुख गई वो चीज समझ में आती है किसी कारण से सुख गई तो समझ में आती है लेकिन आप बार बार तूलसी लगाते हैं और बार बार सुख जाती है इसका साक्षात रूप से ये मतलब प्रमाण है कि निश्चित रूप से आपके घर में कोई नकारात्मक शक्ती है, कोई दरिदता, गरीबी, कोई मुसीवत आने वाली है, जिस कारण तूलसी का पौधा पहले ही सूख कर आपको बचा रहा है, लेकिन कब तक बचाएगा, जब बार-बार वो सूखता जाएगा, तो निश्चित ध्यान रखे, गर में यदि बार-बार तुलसी सूख रही है, तो आपको नई तुलसी लाकर तुरंत लगाते रहना है, दूसरा काम, घर में बार-बार लडाई जगड़े होते हैं, तो ये लडाई जगड़ा देखे, एक छोटा-बुटा लडाई जगड़ा होता है, और क रीषितर रोप से घर में कलह का वात आवड होने से तुरंत दर्छी दर्धा प्रवेश होता है। सुन्दरकांट रामाड के सुन्दरकांट में लिखा हुआ है कि जहां सुमति तहां संपति नाना जहां कुमति तहां बीपति निधाना तो जहां पे कुमति लड़ाई जगड़े कलह कावास होता है वहां दर्यदर्ता अपना डेरा बना लेती है तो इस तरह की स्थितियां है तो आप तुरंत ही इसे ध्यान रखी और अपने घर में इस स्थिती को बदल डालिए क्योंकि दर्ड़ता निश्चित ही आपके घर में प्रविश करने वाली है तीसरा, दोस्तों कोई भी सीसा ऐसा है जो कि अचानक से तूट जा रहा है आप रखे हैं और वो अचानक से उसमें दरार आ गए चाहें वो खिड़की का सीसा हो या फिर चेहरा देखने वाला सीसा हो बार-बार वो सीसा लगाने पर बार-बार उसमें दरार आ जाती है तूट जाता है सिसा तो इसे अप्शकुन माना जाता है ऐसी मानेता है कि घर में दरिदता का प्रविशोनाए वाला है जिस कारण कांच जो है इसको जेल नहीं पा रहा है और वो तूट जा रहा है चवथा दोस्तों कहा जाता है कि समसान भूमी समसान भूमी ऐसा स्थान है जहां पर हर कोई चाहे कितना भी प्रशन चीत ब्यक्ति हो निश्चित रूप से अंतिकदे देखकर दुखी हो जाता है और ऐसे दुख के समय में जो ब्यक्ति हासे करता हो हसता हो ऐसा ब्यक्ति निश्चित ही दरिदरता का पात्र होता है और प्रवेश्ट कर जाती है पाच्वा कभी भी अपने आप से निर्भल ब्यक्ति को निर्धन ब्यक्ति को या किसी भी चीज में हीन ब्यक्ति को दबाना परिशान करना बिलकुल नहीं चाहिए यदि इस तरह का काम होता है तो निश्चित रूम से विश्वास मानिये जल्द ही गरीबी क्या प्रवेश्ट आपके घर में हो जाता है अब चलिए दोस्तों अगली बात आपको बताती हूं साम के समय सोने से भी आसानी से आपके घर में दरिदित्ता प्रवेश्ट कर जाती है तो एक चीज धान रखिएगा साम को दिया बाती जो भी होता हो ठीक है लेकिन चीज आपको पता नहों और उसके आने से आपके मन में तुरंट निरासा हो जाती ऊसे देखने के बाद आपकाद बिलकुल रोम-्रोम गिड़ जाता है आप दुखी हो जाते हैं तो निश्चीत रूप से ऐसा घर जो है उसमें सिग्र दरिदता का प्रविश हो जाता है क्योंकि अतिति देवोभव हमारी सास्त्र कहते हैं अतिति देवोभव अतिति यानि कि महमान देवताओं के समान होते हैं और जब देवता के आने पे आप रुष्ट होते हैं नाराज होते हैं दुखी होते हैं चलिए अगली चीज बताती हूँ दोस्तों देखिए सभी लोग ग्रहों के अनुसार हाथों में अंगूठी पहनते हैं रत्न पहनते हैं कभी क्या होता है कि वो रत्न आपको सूट नहीं करता है या किसी कारण से वो खराब हो जाता है उसको निकाल करके आप अपने आलमारी तिजोरी लाकर में रख देते हैं ऐसे नग को तुरंत ही हटा देना चाहिए बेच देना चाहिए बदल देना चाहिए ऐसा नग रखने से भी दरिदता का प्रवेश आता है तो जिस प्रकार वो नग आपको फायदा करता है उसी तरह घिसा हुआ खराब बेकार नग रखने से घर में धृदि देता आती है तो ऐसे नक को तुरंद ही हटा दें बेचते हैं हैं अगली और अंतिम जानकरई दोस्तों घर में बिली अंचानक से बच्छ दे दे तो ये चीज़ गरीबी की निसानी होते हैं इस चित रूप से ये सद्या सत्य है कि घर में बिल्ली का बच्चा देना गरीबी आने की एकदम बहुत सटीक ये मतलब निसानी होती है तो यदि बिल्ली घर में बच्चों को जन्म देती है तो देखे वो भी तो जीव है मारना हटाना नहीं चाहिए लेकिन जैसे भी वो घर से हट जाए तुरंत से सत्यनारायन की कथा कराईए तभी जाकर उस दोस्त का निवारण होता है और घर की गरीबी जो की आने वाली आने से पहले आपको संकेत दे रहे थी बता रहे थी उससे आप बच जाएंगे तो इस चिसका ध्यान रखेगा और ये संकेत आप अभी चे पहले जानकारी लेकर उन चीजों से बचा जा सकता है तो ऐसा कर दीजेगा अब वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तों मिलती हूं इस तरह की वीडियो के साथ तब तक भोले नात का नाम लेते रहे हर हर महादेव